बूर्णिंग हिमाजल आए नजर डालते हैं आप तक की प्रमुख घटनाओं पर माजरा में मिले दो मृत कबूतर सेंपल जांच को भुपाल भेजे मंडी में ब्यास किनारे बिदेशी परिंदों ने डाला डेरा माजरा क्षेत्र में दो मरे हुए कबूतर मिलने से संसनी फैल गई है मौके पर विभाग की टीम पहुच गई है तथा मरे हुए कबूतरों के सेंपल जांच के लिए भुपाल लैब में भेजने की तयारी की जा रही है वहीं देश भर में वर्ड फ्लू का कहर है ऐसी में कबूतरों के मरने से माज़रा में भी बर्ड फ्लू की आहठ दिख रही है वहीं आसपास के लोगों में संसनी फैली हुई है कि क्या माज़रा में भी बर्ड फ्लू का कहर आ गया है जिसके कारण दो कबूतर यहां पर मरे हुए मिले हैं थंड बढ़ने से ब्यास नदी में दर्जन से अधिक विदेशी परिंदों की प्रजातियों ने दस्तक दे दी है और कुछ परिंदे यहीं डेरा डाले हुए हैं इस बार हैड़िड गीज और ग्रेल लैग परिंदों ने पहली बार ब्यास नदी में दस्तक दी है DFO मंडी SS कश्यप ने बताया कि विदेशी परिंदे ब्यास नलसर रिवालसर वा सुन्दनगर जील में आये हैं इनमें कॉमन पोचाड पिंटेल शॉबलर कोरो मोरंटस कॉमन टेल वा साइवेरियन शामिल हैं ब्यास में केवल चार ही प्रकार के परिंदे आये हैं उन्होंन मंडी में बीदेश की परिंदे गडियर आते हैं इसी ओपर भी मंडी में यू जो परिंदे आने महीं पर रिंदेशी हैं उसमें बार हैड़न हें गूमन पोचाडं है और रेड आलट है इसके लाओर их ब्याज्यवीं पूरा प्रबंद किया है और हमने फ्लैंक के पी पूरी चौक्षी रख रहे हैं कि इनका किसी गी तरह का कोई अवैज कार ना हो इसके लावा जैसे कि वर्ड फ्लीव का स्केयर पुरे हमासर प्रदेश में चलवा है उसके मद्य नजर अभी पिछले फुकरवार को एक घजना यहां स्मेरडी के पास से है वो अर्पोर्ट की गए थी पंचूखी में आवारा पशू परेशानी का सबब बने हुए हैं एक और यह पशू फसलों को उजाड रहे हैं वहीं यादायाद को भी बाधित के हुए हैं साथी दुरगट्नाओं को भी अंजाम दे रहे हैं दिन के उजाले में बंदर फसलों को तबाह कर रहे हैं तो रात के अंधेरे में आवारा पशू फसल को उजाड रहे हैं अब परिशान जनता अपना दुख़ा किसे सुनाए सुनने वाला कोई नहीं है नेता भाशन वा आस्वाशन देकर निकल जाते हैं तो प्रशाशन की कारवाई कागजों में सिमट कर रह जाती है पिछले साल कोरोना वाइरस के चलते त्योहार की रोनक फीकी जरूर पढ़ गई थी लेकिन नए साल के साथ एक वार फिर से त्योहारी सीजन की शिरुआत हो गई है मकर सकरान्ती का पर्व सोलन में हर सोलास के साथ मनाया जा रहा है जिलाभर में शधालों ने मंदिरों में जाकर सूर्यदेव की पूजा अर्चना की वहीं मकर सकरान्ती पर पूर्वजों और पित्रों को तरपन किया बता दें कि मकर सकरान्ती का त्योहार मौसम बदलने का भी संकेत देता है सर्दी के बाद मकर सक्रांती से बसंद के आगमन का इशारा मिलता है इस दिन खिचडी जरूर बनाई जाती है कुमाओं रेजमिंट के 149 जवानों ने 14 GTC में 32 सपता की कड़ी ट्रेनिंग के बाद गुरुवार को सेना के सलारिया मैदान में मार्च पास्ट के दोरान ब्रिगेडियर एचस संदू को सलामी दी कुमाओं रेजमिंट का सेंटर रानी खेत में है लेकिन पिछले 32 सपता से 149 जवान सुबाथू में दुश्मिन पर बिजे हासिल करने का हुनर सिखा रहे है ब्रिगेडियर एचस संदू ने कोर्स के दोरान बेस्ट कैडट रहे पवन सिंग शाही को मेडल से समानित किया उन्होंने सभी जवानों वा उनके अभिभावकों को सफल ट्रेनिंग पर बधाई देते हुए जवानों को इमानदारी से अपने सेंटर का नाम रोशन करने का संदेश दिया